नमस्कार दोस्तों, self help यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज प्लांटेशन की अगली कड़ी में हम बात कर रहे हैं एक पौधे की जिसका वानस्पतिक नाम ब्यूटिका मोनोस्पर्मा है और फेबेसी प्रजाति का है, जिसे इंग्लिश में द फॉरेस्ट फ्लेम के नाम से जाना जाता है। संस्कृत में इसको सार वृक्ष, पलास और इसको ब्रह्म वृक्ष की संज्ञा दी गई है। ये आध्यात्मिक वृक्ष माना गया है। प्राचीन काल में इस पौधे को बहुत ही शुभ माना गया है। हमारे प्राचीन काल में जिन जिन जो जो पौधे शुभ होते हैं उन सब की पूजा की जाती है, इसीलिए इसको भी ब्रह्म वृक्ष की संज्ञा दी गई है। इसकी जो लकड़ी होती है आपकी साथियों, ये देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये लकड़ी देखिए, ये लकड़ी आपकी प्राचीन समय और वर्तमान में भी आपकी जब यज्ञ किया जाता है उस यज्ञ में समिधा के रूप में इसकी लकड़ी का उपयोग किया जाता है। रंग के आधार पर हम देखें तो ये दो प्रकार के पौधे होते हैं, एक तो श्वेत पुष्प का आपका पलास और दूसरा आपका एक ये आपका लालिमा रक्त वर्ण का पलास। श्वेत वर्ण के पलास के बारे में किंवदंती है कि ये सोना बनाने में काम आता है, लेकिन यह बहुत ही दुर्लभ प्रजाति है। यह महापुरुष महायोगी लोगों को ही मिलती है, जो जो त्रिकालदर्शी होते हैं उन्हीं को मिलती है। अब हम बात करते हैं इन्हीं पुष्पों की, जो इसके पहले पुष्प की बात करने से पहले हम बात करते हैं पत्तों की। देखिए इसके पत्ते जो होते हैं, आपने इनके बारे में सुना भी होगा, एक कहावत सुनी होगी, ढाक के तीन पात। देखिए साथियों, ये ये तीन पत्ते हैं, ये एक, ये दूसरा और तीसरा। बीच वाला पत्ता होता है वो आपका बड़ा होता है, एक ये, दो ये, तीन ये, यानी एक डंठल में तीन पत्ते आते हैं, इसीलिए कहते हैं ढाक के तीन पात। होली के दिनों में इन रंगों को पानी में पाँच छः दिन रख देते हैं, इससे पानी का रंग सारा केसरिया हो जाता है। उसी रंग से होली पर हम रंग खेलते हैं। ये रंग बहुत ही प्राकृतिक रंग होता है, इसलिए बहुत ही लाभदायक होता है। आजकल जो रंग मिलते हैं वो आपके क्या केमिकल वाले होते हैं, शरीर पर दाद खाज खुजली इस प्रकार की समस्या बीमारियाँ छोड़ देते हैं। अगर जैसे हम स्नान करते हैं, स्नान करते हुए तो पानी गर्म करते हैं, उस गर्म करते हुए पानी में अगर हम इसके फूल जो ये आपके देख रहे हैं, आपके बड़े मज़ेदार फूल है और अच्छे बहुत सुनहरे लगते हैं, सुंदर लगते हैं फूल। अगर ये दो चार फूल उस पानी में डाल दें और उसी पानी से अगर हम स्नान करते हैं तो आपको डिटॉल और से अलग डालने की आवश्यकता नहीं होगी। ये आपकी छोटी मोटी दाद खाज खुजली जो होती है उसको एकदम से ठीक कर देता है।
साथियों, इसको हम हिंदी में ढाक, पलास, टेसू के नाम से भी जानते हैं। इसको टेसू के फूल के नाम से भी सभी जगह जाना जाता है। हर स्थानीय भाषा में अलग अलग नाम से जाना जाता है। आपके वहाँ पर इसको किस नाम से जानते हैं, आप कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। अरे साथियों, देखिए, इस पुष्प को हम क्या करते हैं, अगर सौ एम एल, दो सौ एम एल पानी लेते हैं, उसमें इसको रात्रि को ठंडे पानी में भिगो कर रख देते हैं। सुबह इस पानी से में कुछ मिश्री मिलाकर पीते हैं तो उससे आपकी जो है नक्सीर, किसी किसी को नक्सीर बहुत होती है, शरीर में शरीर में गर्मी होने की वजह से नक्सीर बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है, वो नक्सीर रुक जाती है। इसके अलावा अगर आपकी किडनी में दर्द है तो किडनी का दर्द भी इससे ठीक हो जाता है। और मूत्र के वक्त अगर किसी के खून आता है, वो भी इसका प्रयोग करने से एकदम से ठीक हो जाते हैं। साथियों, इसमें से एक लाल लाल प्रकार का गोंद निकलता है। देखिए, मैं आपको लाल लाल दिखा रहा हूँ। ये गोंद बड़े जब निकलता है तब लाल लाल होता है और फिर काला हो जाता है। ठीक है ना साथियों, ये जो कमर कस के नाम से बाजार में मिलता है। किस नाम से साथियों? कमर कस के नाम से, जो लेडीज़ के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। इसी गोंद को अगर हम दालचीनी या सौंफ के साथ मिलाकर खाते हैं तो आपकी जो दस्त है वो दस्त एकदम से रुक जाती है। दस्त जिसे अतिसार भी कहते हैं, वो एकदम से बंद हो जाती है। इसकी जड़ को पीस कर जो रस निकलता है पीसने से, तो उसमें गेहूं के दाने डाल देते हैं और गेहूं को दानों को निकाल कर रात भर रखने के बाद निकाल कर अगर उसका हलवा बनाकर खाते हैं तो उससे आपकी शारीरिक कमजोरी जो होती है वो एकदम से ठीक हो जाती है। इससे यो, यौन शक्ति भी बढ़ती है। पलाश के फूल को राख में बदल कर उसको घी के साथ अगर खाते हैं तो खूनी बवासीर होती है वो एकदम से ठीक हो जाती है। इसकी जड़ को घिस कर अगर हम उसकी पाँच सात बूंदें नाक में डालते हैं तो इससे मिर्गी का दौरा होता है वो भी ख़त्म हो जाता है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए है जय हिंद, जय भारत।